हालो फ्रेंट्स इस सोना फ्रॉम माइन इपनोटिसम चैनल लोदियाना फ्रेंट्स आज में आप सब लोग के लिए एक अच्छा सा अट्रैक्टिव सब टॉपिक लेकर आई हूँ टॉपिक इस डेट अट्रैक्ट टॉबी एनिबोडी येस फ्रेंट्स हम कहीं भी किसी भी परसन को कैसे अट्रैक्ट कर सकते हैं तो बताती हूँ मैं आपको कुछ फंडे जो आप अपने आज पास क्रेटिविटी कर सकते हैं कर अट्रैक्शन पॉवर अपने आप में पहला कर सकते हैं सो फ्रेंट्स सबसे पहला है वर्ड क्लीम के बारे में आपको हमारे इस चैनल में पहले भी बहुत सादा बताया जिया होगा मैंने भी बुपेसर ने भी रंजीत मैंने भी काफे सारे लोगों ने अपने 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 एक्सपिरियंसीज भी शेयर कीजिए और मेर अंदर इतनी सादा ट्रेक्शन पॉवर अटोमेंटकरी पैदा हो जाएगी आपने खुद बलीव नी किया होगा लेकिन प्रॉब्लम यहां आती है फ्रेंट्स हम क्लीम करें हैं हम मेडिटेशन करें हमें एक हफ्ता हो गया हमें एक महीना हो गया हम ऐसे का रहे हैं लेकिन र आपको डेफिलिटली रिजल्ट मिलेगा यह आपको मैने छोटा सा एक मैडिशन बताया है जो लोग मैडिशन कर सकते हैं जो लोग मैडिशन करते हैं वो क्लीम का मैडिशन कीजिये आपके अंदर अट्रेक्शन पॉवर पॉवर्स की तरह आएंगी भंडार आएगा बट इसे जगह है जहां पर पॉलीशन बहुत जाएग है तो उम कोशिश करते हैं से थोडासाइड और हो निकले यानि की आज CC महौल में हर इंसान pollution से भरा है हर इंसान की life में इतनी सारी problems है, इतनी सारी tensions है कि उसको थोड़ा सा relief चाहिए इतना सा relief तो friends, अगर आप अपना aura, औरे के बारे में आपको बता होगा अगर आप अपना aura को फिल्कुल neat and clean रखेंगे, उस जो pollution है, उससे दूर रखेंगे, अपना aura को बड़ा रखेंगे, attractive हो जाएंगे उसके लिए आपको भी जार से जादा meditation करना पड़ेगा, ज़रूरी नहीं आप clean नहीं कीजिए meditation, बिल्कुल शान्ती में बैट कर, बिल्कुल शान्त मन से कीजिए, meditation जितना आप meditation करेंगे जितना आप रिलाक्स रहेंगे उतना आपका aura, साफ सुत्रा और चमकदार और स्ट्रॉंग रहेगा इससे आप किसी को भी attract कर सकते हैं, negativity अपने आस पास भी मत आने दीजिए जातर लोग क्या, उसी pollution में जीरे, negativity क्या है, एक pollution जो हमें हमेशा अपने दुए में रखता है और हम बहार की दुनिया को या अपने अंदर ही जांक नहीं पाते हैं हम उस pollution की काले दुए में घूमते रहते हैं और बस कभी आख बंद, कभी नाख बंद, बस कुछ प्रॉपरली ना देख पाते हैं हमें जीना है, हमें विजुलाइजेशन, फीलिंग में जीना है प्योंकि एक्चुल में जो माइंड सोचेगा हमारी बोडी भूही करेगी ये कुछ एक्सराइस है, कुछ चीज़े हैं अगर आप इसे में डेली लाइफ रोटीन में लिक कराते हैं तो आप बहुत जादा अट्राक्टिव हो जाएगे ये जो चोचटी चीज़े होती है वो हमसे रूट के चला गया वो हमसे दराज होती है, कुछ भी नहीं ऐसा होगा विकास उस इंसान को भी एक पॉजिटिविटी की जरूरत है अगर उस इंसान को जो आप से दूर चला गया उसको आप में पॉजिटिविटी दिखी एक पॉजिटिविटी की लाइट दिख गई तो वो परसन आपके पास भागा भागा आए या आपको कुछ करने की सुरुत निया जस्ट अपने आप पर विश्वास रखिए ट्रस्ट कीजिए खुद पर अपने भगवान पर और क्लीम रहिए मेडिटेशन कीजिए पॉस्टिव रहिए एंड विजुलाइज कीजिए जस्ट फिल कीजिए और आपको कुछ नहीं करना है इन पातू के जालों में पॉलुशन में नहीं फसना है और अगर अपने मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे से अगे शियर कीजिए और सब्स्क्राइब कीजिए अवर चैनल माइंड हिप्टोटिस्म थाइंक यू सो मुच फ्रेंज